हेलो एवरीवन, आइए देखते हैं past Perfect Tense का ये सेकंड पार्ट है, सेकंड टाइप है। हालांकि मैंने सेकंड टाइप लिख दिया है, कोई सेकंड टाइप नहीं होता है, लेकिन आपको समझाने के लिए एक पार्ट में पहले पढ़ा चुका हूं। मैंने अपने हिसाब से आपकी सुविधा के अनुसार से इसके दो पार्ट दो टाइप कर दिए हैं। कोई सेकंड पार्ट सेकंड टाइप नहीं होता है, केवल आपको समझाने के लिए लिखा हुआ है। पहले वाले के अंतर्गत मैं अभी आपको ये सब समझा चुका हूं। चुका था, चुके थे, चुकी थी, हेड सिंगुलर और प्लूरल के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करना है। ये सब आप देख चुके हैं ऑलरेडी। उम्मीद करता हूं जो नहीं देखे हैं वो पहला वाला वीडियो जरूर देख लें। इस पार्ट के अंतर्गत क्या है मैं आपको बता दूं कि जब दो घटनाएं भूतकाल में एक के बाद दूसरी घटित हो और आपस में संबंधित भी हो तो ये past Perfect Tense होता है सही मायने में। जैसे मेरे विद्यालय पहुंचने से पहले घंटी बज चुकी थी। अब देखिए दो काम हो रहे हैं, मैं विद्यालय पहुंचा और घंटी बजी। घंटी कब बजी? पहुंचने से पहले। तो दो काम हुए और दोनों ही काम पास्ट में हैं, एक पहले हुआ और एक बाद में हुआ। अब सोच के देखिए पहले कौन सा काम हुआ है? पहले घंटी बज चुकी है, बाद में मैं पहुंचा हूं। मेरे विद्यालय पहुंचने से पहले, से पहले देखिए यहां पे से पहले घंटी बज चुकी थी, मतलब बेल बज चुकी है और विद्यालय में बाद में पहुंचा हूं। तो इस तरह के सेंटेंस होते हैं। तो इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए या आप इनको नोट कीजिए, फिर अगले नियम की तरफ चलते हैं। मेरी पूरी कोशिश है कि आपको बहुत अच्छा सा इतना सरल समझा दूं जितना सरल मैं अपने दिमाग में समझ रहा हूं। तो उस चीज के लिए बस मेरा साथ दीजिए। आप लोग वीडियो पूरा देखें और ग्रामर की translation की प्लेलिस्ट है, वहां पर जाइए, आपको सारे वीडियो मिलेंगे आराम से। बहुत कुछ मिलेगा सीखने के लिए, जो आपको कहीं किताबों में घंटों पढ़ते रहते हैं वो यहाँ 10-20 मिनट में ही काम हो जाए। तो इसके दो नियम हैं, पहले एक एक करके नियम समझिए। पहले इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और या इनको उतार लीजिए अपनी नोटबुक में। दो नियम मैंने लिखे हुए हैं, एक बिफोर वाला है, पहले वाला, और एक बाद वाला है। तो पहले बिफोर वाले को समझिए। इसमें दो पार्ट होते हैं, एक सेंटेंस यहां पे होता है और एक सेंटेंस यहां पे होगा, और ये बिफोर शब्द से जुड़ा हुआ होगा। जैसे अभी भी मैंने आपको सेंटेंस बताया था कि मेरे विद्यालय पहुंचने से पहले घंटी बज चुकी थी। तो जो पहले काम पूरा हुआ है उसको यहां पे लिखना है, मतलब हेड और वर्ब थर्ड के साथ, मतलब पास्ट परफेक्ट में रखना है इसको। मैं यहां लिख दे रहा हूं, पास्ट के परफेक्ट में रखना है इसको।
ठीक, ऐसे समझिए मैंने लाइन खींच दिया है। और दूसरे वाला जो वाक्य है, जो काम बाद में घटित हुआ है, उसको पास्ट इंडेफिनिट में रखना है। इंडेफिनिट में इसलिए रखा जाता है, इसका टाइम निश्चित नहीं है, लेकिन दो घटनाएं हैं, एक पहले घटित हुई और एक बाद में घटित हुई है। तो ये बाद में घटित हुई है, ये कब घटित हुई है इसका कोई समय निश्चित नहीं है, लेकिन बाद में हुई है, ये पहले हो चुकी है, इसलिए इसको परफेक्ट में रखेंगे। दूसरा वाला नियम है कि आफ्टर वाला, तो आफ्टर वाले में जो यहां वाली घटना थी वो इधर आ गई और यहां वाली घटना इधर आ गई। आप चाहें तो अपनी कॉपी में इस तरह से एरो लगा के काम कर सकते हैं। मैंने एरो नहीं लगाया क्योंकि ऐसा नियम में नहीं होता, केवल समझने के लिए आप लिख सकते हैं। तो बाद में घटित होने वाली घटना को आप पास्ट इंडेफिनिट यहां आ जाएगा और पहले घटित होने वाली घटना यहां पर आ जाएगी। उम्मीद करता हूं इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और वीडियो पॉज करके आप लिख भी सकते हैं। अब आपको मैं समझाता हूं इन सेंटेंस के माध्यम से। तो देखिएगा इसमें के बाद लगा हुआ है और के बाद का नियम आपके यहीं ऊपर है। के बाद का मतलब मैं यहां भी लिख दे रहा हूं, आफ्टर मीन्स के बाद। तो डॉक्टर के जाने के बाद रोगी मर चुका था, तो ये बाद में घटित होने वाली घटना है। तो इसको सबसे पहले लिखेंगे the patient, ठीक है, क्योंकि इसमें बाद में घटित होने वाली घटना को लिखाना है, पास्ट इंडेफिनिट में दिखाना है। तो पास्ट इंडेफिनिट का नियम पहले आप पढ़ चुके होंगे, मेरे वीडियो सब लगे हुए हैं। डाई, डाई इसका सेकंड फॉर्म है पास्ट इंडेफिनिट के नियम अनुसार यहां तक। अब लेते हैं आफ्टर वर्ड। बहुत ध्यान से आराम से समझिए, जरा सा आपका ध्यान चूका और गड़बड़ हो जाएगा। ठीक, डॉक्टर के जाने के बाद, after the doctor had gone, ये पास्ट परफेक्ट में बनाया है, ये पास्ट इंडेफिनिट में बनाया है और दोनों के बीच में आफ्टर जोड़ दिया है, जो आपको यहाँ नियम लिखवाया गया था। बाद में घटित होने वाली घटना पास्ट इंडेफिनिट ये आ गया, पहले घटित होने वाली घटना इधर आ गया और आफ्टर वर्ड बीच में जुड़ा हुआ है। बड़े आराम से देखेंगे, बहुत प्यार से समझ में आ जाएगा, वरना किताबों में चक्कर में पड़ सकते हैं आप। दूसरा सेंटेंस ये वाला देखिए, ये अभी बाद में बताऊंगा। अभी सूर्य छिपने से पहले मैंने अपना काम पूरा कर लिया था। अब से पहले वाला आ गया, तो पहले कौन सा काम हुआ है जी? एक नंबर पे ये काम हुआ है और दूसरे नंबर पे ये काम हुआ है। मैंने अपना काम पूरा कर लिया था, किससे पहले? सूरज छिपने से पहले। तो काम पहले ये वाला हुआ, तो इसका मतलब हमको कौन सा वाला नियम लगाना, हमको ये वाला नियम लगाना है।
तो मैंने अपना काम पूरा कर लिया, I had finished my work, मैंने अपना काम पूरा कर लिया। बिफोर, अब बिफोर लगाने के बाद अब आपको क्या करना है कि पास्ट इंडेफिनिट में बनाना है बचा हुआ, सूर्य छिपने से पहले। तो सूर्य छिपने से पहले के लिए the sunset, ये पास्ट इंडेफिनिट में हो गया। पूरा सेंटेंस उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। अब ये वाला देखते हैं, वो दोनों नियम के अनुसार दोनों हो गए। अब ये सेंटेंस बनते हैं, जब मैं घर पहुंचा मां खाना बना चुकी थी। यहाँ पहले और बाद का कोई चक्कर नहीं है, यहाँ केवल कंडीशन दिखाई है, दो स्थितियां दिखाई हैं कि जब मैं घर पहुंचा मां खाना बना चुकी थी। तो जब के लिए लगा दो when, when I, जब मैं घर पहुंचा मां खाना बना चुकी थी। इसको ज्यों के त्यों ले जाओ, तो मां बना चुकी थी, तो जो चुका चुकी वाला सेंटेंस है इसको तो पास्ट परफेक्ट में और इसको रखेंगे पास्ट इंडेफिनिट में। When I reached home, ये पास्ट इंडेफिनिट यहां तक, और तब मां खाना बना चुकी। अगर यहां तब लग जाए तब भी आपको व्हेन के साथ then नहीं लगाना, केवल कॉमा लगाना है। तभी मैं कहता हूं छोटे छोटे से बात बीच में बताता रहूंगा, इसके लिए आप वीडियो को स्किप ना करें, पूरा देखें। When I reached home mother had cooked food, full stop. दोबारा समझिए, जब अकेला लगा हो, बीच में कॉमा लगा हो या तब लिखा हुआ हो और दो कंडीशन दो स्थिति हैं, लेकिन बिफोर और आफ्टर नहीं आ रहा हो, के बाद या से पहले ना हो, तब ऐसी कंडीशन में पास्ट इंडेफिनिट के साथ शुरुआत करनी है, when I reached home, और उसके बाद जो काम पहले हो चुका है उसको मदर हैड कुक्ड फूड, इस तरह से पास्ट परफेक्ट में बनाएंगे। नियम वही है, बस आफ्टर बिफोर ना लगा के हमने व्हेन का प्रयोग इसमें कर दिया है, और व्हेन के साथ then नहीं लगता, कॉमा लगता है। गलती मत कर देना कभी। और देखिएगा आगे, अगला सेंटेंस देखिएगा, मुझे आज तक तुम्हारा पत्र नहीं मिला। तो मुझे आज तक पत्र नहीं मिला का मतलब मिल चुका, तो I had not received your letter.
till today, full stop. बारिश हो चुकी थी, तो बारिश वाले सेंटेंस आपको पता है इट से बनाए जाते हैं, तो it had rained. बहुत सिंपल सिंपल है, और भी आगे 4-5 सेंटेंस है, वीडियो बड़ा नहीं करूंगा, लेकिन ये सब सेंटेंस जो लिए हैं वो मैंने आपकी नॉलेज के लिए ही लिए हैं। कोई टाइम बढ़ाने वाले मेरे वीडियो नहीं होते, कोई इधर उधर की बातें नहीं होती हैं, ध्यान रखें आप लोग। आगे देखिएगा, पुलिस के आने से पहले चोर भाग गया था। अब देखिए काम पहले क्या हुआ ऐसा, पहले काम हुआ है चोर भाग गया है, तो देखिएगा the thief had run away, चोर भाग गया। कब भागा? पहले। पहले के लिए हमने बताया बिफोर लगाना है, और बिफोर के बाद आने वाला पुलिस के came second form past indefinite के साथ। क्या वर्षा होने से पहले वे घर पहुंच गए थे? ठीक है, तो इसमें क्या को इसके साथ जोड़ दीजिए, क्या वे घर पहुंच गए थे, हैड they, क्या को उठा के इसके साथ समझ लीजिए यहां पर, फिर सेंटेंस बनाना आसान हो जाएगा। क्योंकि क्या उसी वर्षा होने से पहले क्या वे घर पहुंच गए थे, सेंटेंस यही बन रहा है, लेकिन यहाँ दिखाने के लिए इस तरह से लिखा जाता है। मैंने भी इसी तरह लिखा है ताकि कंफ्यूजन आपका दूर हो जाए। वर्षा होने से पहले क्या वे घर पहुंच गए थे, ऐसे ना लिखे, हर किताब में ऐसे लिखा होगा कि क्या वर्षा होने से पहले वे घर पहुंच गए थे, तो क्वेश्चन पूछ रहा है उनके घर पहुंचने की बात के लिए। तो had they reached at home before, और ये पास्ट इंडेफिनिट के साथ it rained, और पीछे क्वेश्चन मार्क। तुम्हारे खाना खाने के बाद वे कहां चले गए, तो वे कहां चले गए, तो लीजिए इसको, where did they go after you had eaten food, आपके खाना खाने के बाद कहां गए। नियम जो मैंने अभी बताया था आपको, इसके जिसका तुमने स्क्रीनशॉट लिया है उसको देखिए, उसमें आफ्टर के बाद वाली पास्ट परफेक्ट है क्योंकि ये काम पहले हुआ है। आगे देखिए, मेरे आने से पहले तुम खाना क्यों नहीं खाए थे या खा चुके थे। तो इसको सिंपली बनाइएगा, जगह छोटी पड़ जाती है लंबे सेंटेंस के लिए, आराम से देखिएगा। Why had you not, had you not, तीन वर्ड जुड़े हैं इसमें, ध्यान से देखिएगा। तुम खाना क्यों नहीं खाए, why had you not eaten food before, मेरे आने से पहले, मतलब मैं आया, आई केम। ये पास्ट इंडेफिनिट है यहां तक, और पीछे क्वेश्चन मार्क बिफोर लगा हुआ है, ये पास्ट परफेक्ट में गया। वीडियो 2-3 बार देखो, आराम से देखो, पूरा समझ आएगा, बिल्कुल चिंता नहीं करो। 9 बजे तक सभी दुकानें बंद हो चुकी थी। तो देखिए क्या बंद हो गया है, सभी दुकानें। तो all the shops had closed up to 9। ठीक। उसने मुझे बताया कि करण ने निबंध लिख लिया है। अब इस सेंटेंस को मैंने विशेष इसलिए लिखा है कि अब तक आप था थी थे पढ़ रहे थे, एक सेंटेंस इसमें है का मैंने जोड़ा है, तो देखिएगा ये कर लिया है, ये प्रेजेंट परफेक्ट का है, लेकिन धैर्य के साथ देखिएगा इसको। उसने मुझे बताया कि, तीन पार्ट किए मैंने, तो he told me, उसने बताया मुझे, पास्ट इंडेफिनिट, क्या बताया कि, अब जो आगे वाला सेंटेंस है मैंने लिख लिया है, ये प्रेजेंट परफेक्ट का है, और जो मैं आपको नियम बता रहा हूं ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट के अंतर्गत चला जाता है। तो जब पहला सेंटेंस पास्ट में है, ये ध्यान रखें, ये वाला पार्ट अगर पास्ट में है, दैट से जुड़ा हुआ है, तो आने वाला सेंटेंस प्रेजेंट के जिसमें भी है उसी के पास्ट में चला जाएगा। ये प्रेजेंट परफेक्ट का है तो ये पास्ट परफेक्ट में चला जाएगा। ठीक है, करण ने निबंध लिख लिया था, तो Karan had written an essay, यहां लिख देता हूं, दिख जाएगा।
ठीक, अब ये मत सोचना कि ये यहाँ क्यों चला गया, क्यों चला गया, तो वीडियो को एक मिनट पीछे करके देखेंगे, आपको बिल्कुल क्लियर समझ आएगा। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूं आप सबको ये सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी किसी को कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं। मेरी grammar की प्लेलिस्ट में जाएं, translation की प्लेलिस्ट में जाएं, और लाइव क्लास भी चल रही है, जिनको लाइव क्लास लेनी है नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल then अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा। बाय।